जब कांग्रेस की सरकार थी तो साढ़े तीन सौ रुपये का सिलेंडर था, आज की डेट में वो एक हज़ार पार हो गया है।
चार सौ का गैस सिलेंडर था तो सर पर लेकर घूमती थी। उन्होंने अब ग्यारह सौ का एक हज़ार का हो गया, कभी उनको सुना ही पड़ा।
शिक्षा को तो BJP सरकार एकदम अस्सी हाथ के नीचे ले जा रही है।
दो करोड़ जो बता रहे हैं कि नौकरियाँ इन्होंने चाँद पर दिया होगा।
कहाँ दिया होगा?
चाँद पर चाँद पर। हाईएस्ट एजुकेशन में जीएसटी ठोक रखा।
दस साल की जो BJP की गवर्नमेंट बीती, इसमें हर आदमी त्रस्त।
कि आज तक जो कुछ उन लोगों ने कहा है भाजपा वालों ने, आज तक तो नहीं किया है, अब आगे क्या करेंगे मालिक जाने।
मुख्यमंत्री माननीय yogiadityanath आए थे, यहाँ चौराहे पर बस लगी थी, उस पर बैठने वाला कोई नहीं।
अरे दो दो सौ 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 रुपए ले जाके यहाँ से सब ले जाके भाड़े पर ले जाके भीड़ जम, जमाए हैं और क्या। उसको खुद कहा गया था लेकिन मेरे पास समय नहीं था।
कांग्रेस के ही दावे में दम है, कांग्रेस ही अपनी पूर्ण बहुमत से सरकार बनाएगी।
कांग्रेस ने जो कुछ कहा किया और इसने तो जुमला बता दिया।
लोकसभा चुनाव की आमद हो चुकी है, पांचवें चरण का मतदान 20 मई को होना है। ऐसे में amethi एक ऐसी लोकसभा है जिस पर सभी की नज़रें लगी हुई हैं। amethi में सियासी माहौल क्या है, यहाँ के लोगों की मूल समस्याएं क्या हैं और उन समस्याओं का बीते 10 वर्षों में कितना निराकरण हुआ है, यही जानने हम निकले हैं। इस समय हमारी मौजूदगी amethi लोकसभा अंतर्गत है, जहां कई लोग मिले हैं। इनसे बात करेंगे कि अभी तक इनकी मूल समस्याएं कितनी हल हुई हैं। जी, क्या नाम है
भाई साहब? मेरा नाम त्रिभुवन भारती है।
आपकी? अभी तक 5 वर्षों में जो मूल समस्याएं थी कितनी हल हुई हैं?
भाई साहब, समस्या के बारे में तो अब गिनाना ही बहुत दुश्वारियाँ है, चूँकि इतने समस्या है कि किस किस समस्या को सुनाएं हम। महंगाई के मामले में आप समझ लीजिए कि जब कांग्रेस की सरकार थी तो साढ़े तीन सौ रुपये का सिलेंडर था, आज की डेट में वो एक हज़ार पार हो गया है। अब रात भर लोग आवारा जानवरों से मतलब सोने नहीं पा रहे हैं। इतने आवारा जानवर, छुट्टा जानवर आतंक मचाए हैं कि उससे लोग सोने नहीं पा रहे हैं। दिन को घर रखाएं कि रात रात में घर रखाएं, मतलब बड़ी समस्या, बहुत विकराल समस्या है।
आपने गैस सिलेंडर की बात की, भाजपा पाइपलाइन से गैस सप्लाई की बात कर रही है।
क्या मतलब है जब अस्सी परसेंट लोग उसको यूज ही नहीं करेंगे तो उससे क्या मतलब है, चाहे पाइपलाइन बिछा दी जाए चाहे ऐसे पहुंचाया जाए, उससे कोई मतलब नहीं होगा भाई साहब।
भाजपा कह रही है कि जो एस एस टी ब्लॉक्स हैं एस सी एस टी के, वहाँ पर वो एकलव्य महाविद्यालय बनाने की बात कर रहे हैं।
भाई साहब चौदह चौदह लाख रुपए देने की भी बात हुई थी, पंद्रह लाख रुपए, वही नहीं पूरा हो पावा तो एकलव्य विद्यालय कब बने उसको तो हम नहीं जान सकते हैं। अब उनकी बात है भाई, वो अपना कुछ भी कहते हैं, उसके बारे में हम कोई कमेंट नहीं करेंगे, क्योंकि आज तक जो कुछ उन लोगों ने कहा है भाजपा वालों ने, आज तक तो नहीं किया है, अब आगे क्या करेंगे मालिक जाने।
गरीब छात्राओं को मुफ्त शिक्षा की भी बात कर रहे हैं।
शिक्षा को तो BJP सरकार एकदम अस्सी हाथ के नीचे ले जा रही है। शिक्षा की तो बात ही वो लोग ना करें, शिक्षा के मामले में तो वो बात ही ना करें, ज़्यादा अच्छा है। इसलिए कि शिक्षा को जब दस साल के बच्चों को कोचिंग बंद करवा दी गई तो अब और इससे ज़्यादा शिक्षा की दुर्गति क्या होगी।
क्या कहेंगे चाचा?
मैं डॉक्टर सीताराम चकभूर से।
कुल मिला के इस पाँच दस साल की जो BJP की गवर्नमेंट बीती, इसमें हर आदमी त्रस्त है। शासन प्रशासन में कहीं कोई सुनवाई नहीं हो जा रही है। सारे संस्थान का निजीकरण करा के सब बेरोजगार छात्र घूम रहे हैं, जिनका कोई न शिक्षा से मतलब, चाहे जितना पढ़े लिखे हों, चाहे ऐसे जो घूम रहे हैं उसका तो कोई मतलब ही नहीं।
भाजपा ने प्रतिवर्ष दो करोड़ युवाओं को रोजगार देने की बात कही थी।
अरे सर, ज़मीन पे तो जीरो है और दो करोड़ चाहे वो पाँच करोड़ का डुग्गी पीटे, उससे क्या मतलब है।
जी, क्या क्या हाल है?
अरे दो करोड़ जो बता रहे हैं कि नौकरियाँ इन्होंने चाँद पर दिया होगा।
कहाँ दिया होगा?
चाँद पर, चाँद पर, चाँद पर जाके कुछ किए थे ना, तो चाँद पर शायद दिया होगा, यहाँ तो नहीं है, ज़मीन पर तो नहीं दिख रहा।
जमीन पर नहीं है। और कांग्रेस कह रही है कि हम आएंगे तो जो प्रतियोगी परीक्षाओं के शुल्क हैं युवाओं के, उसे माफ कर देंगे।
बिल्कुल करेंगे, इनसे तो कुछ आस उम्मीद दिख रही है, लेकिन BJP से नहीं दिख रही है, क्योंकि ये हाईएस्ट एजुकेशन में जीएसटी ठोक रखा है, पता लगती है। हम लोग जब स्कूल में पढ़ते थे बारह रुपये तक की बुक थी, आज वो डेढ़ डेढ़ दो दो ढाई ढाई सौ की बुक मिल रही है। जो यहाँ फीस थी बच्चों की दस रुपये बारह रुपये बीस रुपये पढ़ाई हो जाती थी, आज छः छः सौ आठ आठ सौ रुपये बारह बारह सौ रुपये फीस पड़ रही है। कौन सा ये क्या करेंगे, कुछ नहीं है, जीरो।
गरीब छात्राओं को ये मुफ्त शिक्षा देने की बात कर रहे हैं।
कुछ भी नहीं करेंगे मालिक, कुछ भी नहीं। एक जुमला है, जैसे अभी तक जुमला झोंकते आ रहे हैं वही जुमला है, कुछ भी नहीं होगा। ये चुनावी जुमला है। जैसे स्मृति ईरानी दीदी जो है बोली थी कि तेरह रुपये किलो चीनी देंगे, दिया किसी को? कुछ नहीं हुआ। तो ये बोल रहे हैं सिर्फ चार सौ का गैस सिलेंडर था तो सर पर लेकर घूमती थी, उन्होंने अब ग्यारह सौ का एक हज़ार का हो गया, कभी उनको सुना ही पड़ा? गैस के बारे में बात किया, कुछ किया, कुछ नहीं किया।
वो तो कह रहे हैं कि मोदी की गारंटी के सहारे हम सरकार फिर से बनाएंगे 400 पार की।
अरे बन सकती है, अब उनके कहने से कह रहे हैं तो, तो पार्टी के अपनी पार्टी को तो बोलेंगे कि चार सौ पार कर देंगे, पाँच सौ पार कर देंगे। कुछ नेता तो सोशल मीडिया पे देखा, नीतीश कुमार जैसे मुख्यमंत्री बिहार के हम सोशल मीडिया पे देखा, वो बोले चार हज़ार के पार हो जाएगी। बगल वाले बोले नहीं नहीं आप गलत बोल रहे हैं, तो चार सौ चार सौ, तो कहें हाँ हाँ सॉरी गलती हो गई, तो चार सौ। तो इनके है नेता ऐसे कुछ पार करा सकते हैं सीट, और बाहर विदेश से भी मंगवा सकते हैं।
तो कई भाजपा और आरएसएस के नेता जो हैं वो कह रहे हैं कि संविधान और आरक्षण को खत्म करने की बात कह रहे हैं, तो वहीं कांग्रेस का ये कहना है कि हम संख्या और जिसकी जितनी हिस्सेदारी के हिसाब से उसकी भागीदारी को हम बढ़ाएंगे। किसके दावे में दम लगता है?
कांग्रेस के ही दावे में दम है, कांग्रेस ही आपकी पूर्ण बहुमत से सरकार बनाएगी। BJP में कोई दम नहीं है। अगर कोई कुछ दम होता, कुछ दिखता, तो पब्लिक इतनी क्यों उनके विरोध में खड़ी होती, क्यों जगह जगह। अभी हमारे यहाँ ये गौरीगंज में कल या परसों मीटिंग थी, मुख्यमंत्री माननीय yogiadityanath आए थे, यहाँ चौराहे पर बस लगी थी, उस पर बैठने वाला कोई नहीं था,
चौराहे पर बस लगी थी रैली के लिए, कोई बैठने वाला नहीं था।
बैठने वाला तैयार नहीं था, बस खाली गई है। जबकि कुछ लोग बताते हैं भाई हम तो बहरहाल नहीं देखा। हाँ दो दो सौ।
क्या कहना है? अच्छा,
अरे दो दो सौ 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 रुपये ले जाके यहाँ से सब ले जाके भाड़े पर ले जाके भीड़ जमाए हैं, और क्या है।
यहाँ से भाड़े पर भीड़ गई।
हाँ हाँ मुझको खुद कहा गया था, लेकिन मेरे पास समय नहीं था। कहीं चल, अरे कहीं कि चलते हो दो चार आदमी लेके तो तुम खर्चा मिले, हम होगा, हम कहा हमका हमें टाइम ही नहीं ना, वास्तव में।
क्या बोला गया था? क्या कहेंगे?
जी सही है, यही बात है।
कांग्रेस पांच न्याय और पच्चीस गारंटी की बात कर रही है, तो वहीं भाजपा ने भी अपना भारी भरकम संकल्प पत्र दिया है। किसके दावे में दम है?
कांग्रेस।
कैसे कहेंगे कांग्रेस के दावे में दम है? सब तो कह रहे हैं मोदी आ रहे हैं, चार सौ पार आ रहे हैं।
इससे पहले जो है कांग्रेस ने जो कुछ कहा किया, और इसने तो जुमला बता दिया, पंद्रह लाख को इसने जुमला बताया, रोजगार को जुमला बताती है।
दो करोड़ रोजगार युवाओं को प्रतिवर्ष सरकार देने का दावा की थी।
जी, क्या आपको नहीं लगा कि मिल गई?
अब ये तो मैं आपसे जानने निकला हूं,
हमको तो नहीं मिली, हमारे इलाके में किसी को नहीं मिली।
आपके इलाके में नहीं मिली।
जी नहीं।
क्या कहेंगे?
सर बस उन्हीं लोग से पूछो, इनसे पूछो।
क्या नाम है?
ज्ञानेंद्र कुमार।
क्या करते हैं?
हम डी फार्मा कर रहे हैं।
डी फार्मा कर रहे हैं।
जी।
तो क्या लग रहा है, सरकार ने कहा था कि युवाओं को दो करोड़ रोजगार देंगे, दिया है?
कुछ नहीं मिला। बेरोजगार घूम रहे हैं सारे युवा, पढ़े लिखे सब।
कांग्रेस ने कहा है कि वो आएगी तो जो परीक्षा में आप लोग फॉर्म भरते हैं उसके शुल्क को वो माफ कर देगी।
हाँ तो ठीक है, अच्छी बात है, कर सकती है।
कांग्रेस ने कहा कि तीस लाख युवाओं को हम रोजगार देंगे, किसके दावे में आपको दम लग रहा है?
कांग्रेस के दाम लग रहा, BJP तो अभी तक जितने लिए सारे सब झूठ निकले। पंद्रह पंद्रह लाख देने के लिए बोला था, वो भी नहीं मिला कुछ। और क्या।
तो आपको लग रहा है कहीं ना कहीं कांग्रेस युवाओं के लिए काम कर सकती है?
जी हाँ, कांग्रेस कर सकती है।
क्या कहेंगे भैया?
कांग्रेस ही एक पार्टी ऐसी है कि वो अब उसी से आस दिख रही पब्लिक को, जनता को, और कोई विकल्प ही नहीं है। इसलिए जो है कांग्रेस को ही आपकी लोग बाग सपोर्ट करेंगे, हर एक कास्ट करेगी, उसमें कुछ नहीं। आपकी BJP पूरी तरीके से ध्वस्त है। यहाँ से तो अपने यहाँ amethi जिला से तो स्मृति ईरानी नहीं जीत पाएंगे, ऐसा दिख रहा है।
कई और युवा साथी हैं, बात करते हैं। क्या हाल है भैया, क्या लग रहा है,
जी यही यही कांग्रेस जीतेगी, यही है।
क्या करते हैं?
इस समय तो बस हम इंटर की पढ़ाई पूरी कर चुके हैं इस समय।
भाजपा जो है वो कह रही है हम मुफ्त शिक्षा देंगे, आप युवा हैं, क्या मुफ्त शिक्षा मिल रही है?
अभी कुछ नहीं मिला है हमें। अभी क्या, हमें क्या अभी कहीं किसी को कुछ नहीं मिला है। मुफ्त शिक्षा तो नहीं मिली है, क्योंकि यहाँ पर देखा जा रहा है कि प्राइवेट स्कूलों में तो फीस कुछ ज़्यादा पड़ रही है और सरकारी वाले में मास्टर कुछ काम नहीं करते, बस आते हैं और सोते वगैरह रहते हैं। बस यही रहता है कि बच्चे जाते हैं, आते हैं, स्कूल जाते हैं, फिर वैसे ही घर लौट जाते हैं।
तो आपने देखा किस तरीके से यहाँ के लोगों में चुनाव को लेकर अपने अपने मुद्दे हैं और अपनी अपनी बातें हैं। जुड़े रहें हमारे साथ, कमेंट बॉक्स में दें अपनी राय।